नमस्कार मित्रों, एक्चुअल और वर्चुअल वर्ल्ड, इनको दोनों को हमें जानना और समझना जरूरी है। दुनिया में दो मत हैं। एक मत तो ये मानता है कि वर्ल्ड, वर्ल्ड एक्चुअल और वर्चुअल दोनों है, और दूसरा मत यह है, वो मानता है नहीं, जो दिखाई देता है वही है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, जिसे हम महसूस ना कर सकें उसकी सत्ता नहीं मान सकते हम। तो भगवान कृष्ण कहते हैं, एक श्लोक से समझाते हैं कि वस्तुतः रियलिटी क्या है, वास्तविकता क्या है। य एनम वेत्ति हंतारम यश्चैनम मन्यते हतम उभौ तौ न विजानीतो नायम हंति न हन्यते। वे कहते हैं कि जो व्यक्ति यही समझता है कि यह शरीर है और यह समझता है कि यह शरीर किसी दूसरे शरीर को नष्ट कर दे रहा है, आत्मा भी नष्ट हो जा रही है शरीर के साथ, और एक आत्मा दूसरे आत्मा को नष्ट कर रही है, तो वो दोनों व्यक्ति, जो व्यक्ति ये समझ रहे हैं कि मैं किसी को मार दे रहा हूं और मैंने अगले का अस्तित्व ही खत्म कर दिया, ऐसा व्यक्ति, और ऐसा व्यक्ति जो सोचता है कि मैं मर गया तो मेरा अस्तित्व ही खत्म हो गया, तो ऐसे दोनों व्यक्ति इस बात को नहीं जानते हैं कि न तो आत्मा कभी मारा जा सकता और न कभी मरता है। अर्थात आप एक सापेक्षिक जो है जगत में रह रहे हो। आप उदाहरण के लिए, एक लोहा है, लोहे की कील बनी हुई है, लोहे का प्लास बना हुआ है। आप प्लास को तो ख़त्म कर सकते हो, कील को तो ख़त्म कर सकते हो, लोहे को ख़त्म नहीं कर सकते। आप कील को गलाओगे वो लोहा बन जाएगा, प्लास को गलाओगे वो लोहा बन जाएगा, फिर उस लोहे से कुछ और कर सकते हो आप, उस लोहे से कील बना दो। यही एक तरह का पुनर्जन्म है। जिस तरह यह शरीर खत्म हो गया, एक नया शरीर धारण किया, उस तरह लोहे की कील गल के लोहे में मिल गई और उन कीलों के गलने से लोहा बन गया, उस लोहे से आपने प्लास बना दिया, उससे आपने पेचकस बना दिया, फिर उसको गलाया, फिर कुछ और बना दिया, फिर उसको गलाया, फिर कुछ और बना दिया। अगर किसी ने सोच कि कोई यह व्यक्ति यह सोचता है कि लोहे के कील के गलने से उसका लोहा भी खत्म हो गया, तो वो गलत है। लोहा अपने आप में बना रहता है, उसका स्वरूप बदलता है। लोहा ही है जो अलग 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 स्वरूप लेता है। इसी तरह जो परमात्मा है, जगत का कारण है, वही अलग अलग स्वरूप में अवस्थित होता है। एक स्वरूप खत्म होता है, वो वापस अपने स्वरूप में आता है, फिर दूसरा स्वरूप लेता है। यही भगवान कृष्ण कहते हैं कि न तो आत्मा किसी को मारता है और न यह मारा जाता है, यह अलग अलग स्वरूप लेता है। एक शरीर छोड़ा, दूसरा शरीर ग्रहण किया। यही पुनर्जन्म का सिद्धांत है कि व्यक्ति जिस तरह के कर्म करता है उसी तरह के संस्कार आकर्षित होते हैं। अ, स्वामी महावीर कहते हैं संस्कारों को पुद्गल का नाम देते हैं, पूरयंति गलंति च पुद्गल। अर्थात पुद्गल वो होते हैं जो हमारी आत्मा में जिस तरह चुंबक लोहे को अट्रैक्ट करता है, इसी तरह हमारे कर्म कुछ संस्कार को उत्पन्न करते हैं। पुद्गल वो हमारी आत्मा से चिपक जाते हैं और वो हमारे व्यवहार को, वो हमारे व्यक्तित्व को, वो हमारे आसपास के माहौल को वो बनाते हैं और उन्हीं के अनुसार हम चलते रहते हैं और उन्हीं के अनुसार हम अगला जन्म लेते हैं। इसलिए कर्मों में सावधानी जरूरी है और यह समझ लेना जरूरी है कि सत्य क्या है और असत्य क्या है।
तभी हम सही आचरण कर पाएंगे, तभी हम सही निर्णय ले पाएंगे। अर्जुन जो कि दुविधा में खड़ा है, वह युद्ध से भागने की सोच रहा है। वह सोच रहा है कि इस युद्ध को करने से तो अच्छा है कि मैं भीख मांग के जी लूँ, मैं क्यों किसी को मारूं, मैं क्यों किसी से मारा जाऊं, ऐसा युद्ध क्यों करना जिसमें हजारों लाखों लोग मारे जाएं, इससे अच्छा है कि अन्याय और अपमान सह के ही जी लो। तो यह सोच इसलिए है क्योंकि वह संसार के सही स्वरूप को नहीं समझ रहा है, वह अपने कर्तव्य से भाग रहा है। हमें अपना कर्तव्य करना है और संसार के सही स्वरूप को समझना है, तभी हम सही निर्णय ले सकेंगे। हरिओम तत्सत।